वैसे तो फ्रेंड्स मेहंदी ज़्यादातर लोग अपने बालों में अपने बालों को कलर करने के लिए लगाते हैं, कुछ लोग अपने बालों को कंडीशनरिंग करने के लिए लगाते हैं और कुछ लोग शौक से लगाते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग अपने बालों को कलर देने के लिए ही मेहंदी का यूज़ करते हैं। लेकिन आज मैं आप लोगों को बता रही हूँ, मेहंदी तो आप लगाते ही हैं, लेकिन मेहंदी में कुछ ऐसी चीज़ों को आप मिक्स करके लगाते हैं। इस तरीके से अगर आप मेहंदी लगाते हैं तो ना सिर्फ आपके बालों को एक अच्छा सा नेचुरल सा कलर मिलेगा, बल्कि आपके बालों को एक पोषण भी मिलेगा, बालों की प्रॉब्लम्स भी ख़त्म होगी। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं welcome back to my channel.
Hi everyone,
मैं हूँ अर्चना और आप लोगों का स्वागत करती हूँ हमारे YouTube Channel पे। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा हेयर पैक का वीडियो लेकर आई हूँ जो आपके बालों की प्रॉब्लम्स को भी ख़त्म करता है, साथ ही साथ आपके बालों को एक नेचुरल सा कलर देता है और कंडीशनरिंग करता है, डीप कंडीशनरिंग करता है आपके बालों को। और बहुत ही ईजिली आप इस पैक को बना सकते हैं, इस Heena Hair Pack को बना सकते हैं अपने घर में और लगा सकते हैं। वो सब कुछ आज मैं आप लोगों को बता रही हूँ, तो प्लीज़ पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव ये होम रेमेडी है जो आज मैं आप लोगों को बता रही हूँ। और पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। तो फ्रेंड्स, क्योंकि मैं इसीलिए आप लोगों को ऐसा बता रही हूँ कि आप मेहंदी में कुछ ऐसी चीज़ों को मिलाकर लगाएं और अपने हेयर प्रॉब्लम से आप छुटकारा पा सकते हैं, क्योंकि मैंने खुद ऐसा फील किया है। और वैसे तो आप लोगों के साथ DIY वगैरह शेयर करती ही रहती हूँ, लेकिन ये जो Heena Hair Pack है वो आपको इतना ज़्यादा असर करेगा आपके बालों में कि लगाने के बाद इसको बिल्कुल भी आपको ना बाल ड्राई होंगे, ना खुश्की, ना खुजली, और ऊपर से आपके बाल जो झड़े हुए वो बाल वापस आएंगे और hair growth बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से बढ़ने लगेगा, जिससे आपके बाल बहुत ही मोटे, लंबे और घने होने लगेंगे। फ्रेंड्स, आप लोगों को यकीन नहीं आ रहा तो देख सकते हैं मेरे जो हेयर हैं वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से जो बढ़ रहे हैं, hair growth यानी कि जो बाल झड़ गए थे, मेरे बालों की लंबाई और इधर से देखिए तो जो बाल मेरे झड़ते हैं तो वो वापस भी आते हैं और इतने छोटे-छोटे से हेयर वो देख सकते हैं ऐसे निकलते ही रहते हैं, मैंने काटे नहीं हैं। इस तरह से जो बाल हैं वो आते ही रहते हैं, बेबी हेयर। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत लोगों का जो बाल होता है यहाँ पे खाली खाली सा पूरा अंदर का स्किन दिखने लगता है, लेकिन आपको अलग से कोई हेयर मास्क लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप इस तरह से मेहंदी को लगाते हैं अपने बालों में। तो कुछ इफ़ेक्टिव इंग्रेडिएंट्स जो मैं आप लोगों को बताऊंगी, आपके बालों को काला करेंगे, लंबा, घना और मजबूत करेंगे और साथ ही साथ एक्सफोलिएट करेंगे, यानी कि अगर बाल आपके जो, अ, पपड़ी सी जम जाती है, जो डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो जाती है, उस, उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। और इतना ही नहीं फ्रेंड्स, आपके बालों में जो चमक और शाइन आएगी गजब का, वो आप देखते रह जाएंगे। इससे पहले मैंने आप लोगों के साथ मुल्तानी मिट्टी वाला जो वीडियो शेयर किया था कि किस तरह से आप मुल्तानी मिट्टी को लगा सकते हैं अपने बालों में और बहुत ही ज़्यादा फ़र्क पा सकते हैं, बाल स्ट्रेट हो जाते हैं। उसके बाद मैंने मेहंदी वाला ये पैक लगाया अपने बाल में और आप मेरे बाल देख सकते हैं, एकदम नेचुरल कलर हो जाता है बालों का और एकदम सिल्की और शाइनी हो जाता है बाल और स्ट्रेट भी हो जाते हैं। बालों का झड़ना भी एकदम से ख़त्म हो जाता है, बिल्कुल भी बाल नहीं झड़ेंगे। लेकिन हाँ, तो कुछ बाल तो झड़ते ही रहते हैं, नॉर्मली बालों का झड़ना तो स्वाभाविक है, बाल झड़ते हैं फिर वापस से आते भी रहते हैं। तो इस तरह से आप हेयर पैक बनाइए अपने घर पे और लगाइए और एकदम बेहतर रिजल्ट्स आप पा सकते हैं। साथ ही साथ आपके जो वाइट हेयर हो गए हैं, यानी कि जो सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम है, उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा और जो बचे हुए बाल हैं वो सफ़ेद नहीं होंगे और धीरे धीरे से सफ़ेद बाल भी काले होने लगेंगे। और ये मेरा आजमाया हुआ नुस्खा है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोगों को बताते हैं कि Heena Hair Pack को किस तरह से बनाना है, चलिए बताते हैं।
तो फ्रेंड्स, इस स्पेशल हीना हेयर मास्क को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है हीना, यानी कि मेहंदी पाउडर, कोई भी ब्रांड का आप ले सकते हैं और उतना ही लेना है जितना आपके बालों के लेंथ के अनुसार से आपको ज़रूरत है। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे आंवला पाउडर। आंवला पाउडर भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है हमारे बालों के लिए, बालों को काला करने के साथ साथ बालों के झड़ने की प्रॉब्लम्स को ख़त्म करता है, सिल्की शाइनिंग बनाता है बालों को। और मैं अक्सर मेहंदी में आंवला पाउडर यूज़ करती ही हूँ, आप लोग देखते ही होंगे। और उसके बाद जो ये मैं ले रही हूँ स्पेशल लिक्विड, वो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है हमारे बालों के लिए। जी हाँ फ्रेंड्स, ये है वो स्पेशल लिक्विड। तो चलिए बताते हैं किस तरह से इसको बनाना है। सबसे पहले लेना है एक डेढ़ गिलास के लगभग पानी। उसके बाद हमें ऐड करना है कुछ करी पत्ते। करी पत्ते के बाद इसमें हम डालेंगे मेथी पाउडर, यानी कि पूरी तरह से पाउडर नहीं है, मेथी हल्का सा बारीक किया हुआ मेथी है, एक डेढ़ चम्मच के लगभग हमने डाला है। जी हाँ फ्रेंड्स, मेथी बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है हमारे बालों के लिए। उसी तरह से करी पत्ता भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है बालों के लिए। बालों को काला करने के साथ साथ सिल्की शाइनी बनाता है, बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है। तो दोनों रेमेडी जो है मिलके रेडी होंगे पानी में मिक्स होके, जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल पैक बन के रेडी होगा हमारा हीना पैक जब हम इसका पानी उसमें ऐड करेंगे तो। तो इसको लगभग 10-15 मिनट के लिए धीमी आंच पे हम पकाएंगे, ढक के रख देंगे। उसके बाद जब ये हल्का सा गर्म रहेगा तभी इसको छान कर हम मेहंदी में इसका यूज़ करने वाले हैं, जिसके लिए पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स। और भी कुछ मेहंदी में मैं ऐड करने वाली हूँ और इतना ज़्यादा अच्छा ये हेयर मास्क बन के रेडी होगा, हेयर Heena हेयर मास्क, जो कि एक अलग ही आपको शाइन देगा आपके बालों को, एक अलग ही बेनिफिट्स आपको मिलेगा। वो आप एक बार लगाएंगे तो खुद ही चौंक जाएंगे कि इतना ज़्यादा बेनिफिट्स कैसे मिला। और बाल आपके बिल्कुल रफ ड्राई नहीं होंगे, बालों की ग्रोथ भी बढ़ेगी, साथ ही साथ बालों की झड़ने की प्रॉब्लम्स तो बिल्कुल ख़त्म ही होने वाली है। जी हाँ फ्रेंड्स, और दो मुँहे बालों से आपको छुटकारा मिलने वाला है। अगर आपके बाल भी दो मुँहे होते हैं तो आप इस हीना पैक को ज़रूर लगाइएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, इतना ज़्यादा पावरफुल ये हीना पैक है तो जब भी आपको हिना लगाना है तो इस तरह से आप हिना पैक बनाकर लगाइए तो आपको अलग से कोई भी हेयर मास्क लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इतना ज़्यादा पावरफुल ये होम रेमेडी है और इसको आप घर पे ही बना सकते हैं और बिल्कुल भी आपके बाल रफ ड्राई नहीं होंगे जैसा कि मेहंदी लगाने के बाद अक्सर हो जाते हैं। और बालों में वही कलर आएगा जो आप चाहेंगे। तो अगर आपको ज़्यादा डार्क चाहिए, बाल ज़्यादा ब्राउन चाहिए तो आप ज़्यादा देर रख सकते हैं, नहीं तो कम टाइम भी रख सकते हैं। तो फ्रेंड देख सकते हैं हमने एक दो विटामिन ई कैप्सूल भी इसमें डाल दिए जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है विटामिन ई हमारे बालों के लिए। बालों को सिल्की शाइनी बनाता है और रिग्रोथ भी करता है बालों को और बालों की प्रॉब्लम्स को ख़त्म करता है। और जो भी इंग्रेडिएंट्स इसमें हमने ऐड किए हैं बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है हमारे बालों के लिए। तो इस तरह से ढक के रख देना है कम से कम एक दो घंटे के लिए, नहीं तो आप कम से कम रात भर के लिए भी रख सकते हैं इसको। उसके बाद अप्लाई करना है अपने बालों में, लेकिन उससे पहले अपने बालों को अच्छे से शैम्पू करके धोकर सुखा लीजिए। उसके बाद ही ये हिना पैक लगाइए तो और ज़्यादा बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। एकदम बाल आपके साफ़ होने चाहिए जब भी आप इस रेमेडी को लगाएं और सूखे हुए होने चाहिए। तो जिस तरह से आपको सुविधा लगे उस तरह से आप अपने बालों में इसको अप्लाई कर सकते हैं। आप देखते होंगे फ्रेंड्स, ज़्यादातर मैं इसी तरह से लगाती हूँ अपने बालों में, मुझे ऐसे ही लगाना इजी लगता है। तो सबसे पहले मैं आगे के बालों में लगा लेती हूँ और पूरे बालों में अच्छे से बाद में लगा लेती हूँ। तो बालों की जड़ों में भी लगा रही हूँ क्योंकि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल ये होम रेमेडी जो कि बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। करी पत्ता, मेथी पाउडर, आंवला पाउडर, उसके बाद जो भी हमने इसमें मिलाया हुआ है विटामिन ई कैप्सूल और हिना, वो भी बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो ये बालों को लाल नहीं करता है बल्कि डार्क ब्राउन करता है। और आपके बाल अगर ब्लैक हैं तो धीरे धीरे से आपके बाल एकदम से डार्क ब्राउन हो जाएंगे और बहुत ही ज़्यादा सिल्की शाइनी हो जाते हैं बाल। और अलग से आपको कोई भी सीरम कंडीशनर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। और इसको लगाने के बाद कम से कम दो तीन घंटे के लिए ज़रूर रखिए फ्रेंड्स। उसके बाद नॉर्मल पानी से आपको धो लेना है, डायरेक्ट शैम्पू नहीं करना है। फिर अगले दिन आपको अच्छे से अपने बालों में चंपी कर लेना है। उसके बाद कोई अच्छा सा शैम्पू से धोना है अपने बालों को और केवल एक बार में ही आप फ़र्क देखेंगे फ्रेंड्स। तो जब भी आप हिना पैक लगाएं तो अपने बालों को पूरी तरह से नहीं सूखने दीजिए। ऊपर से कोई भी आप शावर जो कैप होता है या फिर इस तरह का प्लास्टिक लगा सकते हैं। उसके बाद देख लीजिए फ्रेंड्स, मैंने पानी से धुलाया और कुछ भी नहीं लगाया शैम्पू वगैरह अपने बालों में। और बाल इतने ज़्यादा सिल्की शाइनी और स्मूथ दिख रहे थे फ्रेंड्स कि आप लोग खुद ही देख पा रहे होंगे बहुत ही ज़्यादा ये असरदार है हमारे बालों के लिए। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट करके।
तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो। I hope आप लोगों को पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे न्यू है अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। Thank you so much for watching guys. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।